आज पब्लिक इंटरस्ट लेकर फिर से हाजिर हूँ अगर आप अपने घर में रखे समान की तरफ ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि उसमें कितना सारा माल चीन से बना हुआ है चीन की घुसपैट सिर्फ मेरे और आपके घर या बाजार में ही नहीं है अब कई मजबूर देश है जो विचारे छोटे हैं लाचार हैं आर्थिक संकट है वो सस्ते और लुभावने कर्ज के चक्र में चीन के शिकंजे में फस्ते जा रहे हैं आज की हमारी सिगनेचर स्टोरी में चीन के उस फैलते जाल पर या उसकी कहानी है जो भारत के पडोसी देशों में टेजी से फैल रहा है सवारी अपने सामान की खुद जिम्मेदार है ये बात अक्सर सरकारी बसों में लिखी दिखती है आपको अंदर क्या ये सिस्टम दवा पर भी लागू होगा जो दवाई हम खाते हैं उसकी बात में कर रहा हूँ अगर दवा खाने से कोई बिमार हो जाए गोली का साइड इफेक्ट हो जाए रियक्शन हो जाए तो क्या दवा कंपनी की कोई जिम्मेदारी है लोग सबा में आपकी सेहत से जुड़ा एक बिल आया है इसको लेकर विपक्ष हंगामा कर रहा है सरकार से सवाल पूछ रहा है आज एक्स्क्लूसिव स्टोरी में जनता से जुड़े बिल का पूरा विवरा देंगे ताकि दूद का दूद पानी का पानी हो सके बिहार में मंत्री और अफसर का जगड़ा नेक्स्ट लेवल पर पहुँच गया है मंत्री जी तीन हफते से छुट्टी पर है अफसर एजुकेशन मनिस्ट्री चला रहे हैं सवाल बच्चों का है उनके भविश्य का है पब्लिक प्लैटफॉर्म पर मंत्री अफसर की तू-तू में वाला एपिसोड आप देखना मत भूलिएगा आज पब्लिक इंटरस्ट में आपके घर की गुडिया और एटम बंब बनाने वाले पापा की बात करेंगे सिनेमा घरों में हॉलिबुड की दो फिल्में वॉलिबुड की फिल्मों को कैसे टक्कर दे रही हैं सोशल प्लैटफॉर्म में ये भी आपको दिखाने वाले हैं पहले सिगनेचर स्टोरी की बात कर लेते हैं आज आपसे दुनिया के बड़े साहुकार की बात करनी है ऐसे देश जो गरीबों को कर्ज देता है बदले में जमीन का पट्ता लिखवा लेता है ब्याज पर ब्याज चड़ता चला जाता है और वहाँ अपनी सेना को तैनात करने का वो इंतजाम कर लेता है आप समझिए कि ये कैसे होगा हम चीन की बात कर रहे हैं दरसल चीन अब हिंद महा सागर की तरफ भड़ रहा है उसने भारत के पडोसी राज्य पिलकुल पडोस में बसा हुआ है शिरिलंका उसने पडोसी राज्य की जमीन हडपने का पूरा इंतजाम कर लिया है वहाँ पोर्ट मना रहा है और अब अपनी नेवी को तैनात करना चाहता है सवाल देश की से जुड़ा है इसलिए पब्लिक इंटरस्ट में लाल सल्तनत के करजवाले ट्रैप का सच बताना है और ये हमारे लिए आपको बताना बहुत जरूरी है चल्द ही पिजिंग के जंगी जहाज कन्या कुमारी से 450 किलो मिटर दूर अपनी तोपे तान कर बैठ जाएंगे हमबन टोटा बंदरगा श्री लंका के दक्षनी हिस्से में स्थित है जिस पर मालिकाना हक चीन का है चीन इसका इस्तेमाल हिंद महासागर में तेल और अनाज जैसे समान लाने और ले जाने में कर रहा है श्री लंका के इस महतपूर्ण सामरिक स्थान पर चीन का कबजा कैसे होगी श्री लंका की एकॉनमी कमजोर चल रही है चीन ने पहले उसे खुलकर कर्ज दिया श्री लंका उस कर्ज को चुका नहीं पाया इस स्थिती में हमबन टोटा बंदरगा को गिर्भी रखना पड़ा चीन की नौसेना सिर्फ हमबन टोटा में ही अपना बेड़ा नहीं डालेगी पाकिस्तान में भी ऐसा ही कुछ हो रहा है पाकिस्तान में गवादर बंदरगा पर चीन काविज हो चुका है सिर्फ कॉमर्स के लिए ही नहीं बल्कि फौज की जरूरतों के लिए भी आर्थिक मुसीबतों से जूजते हुए शिरलंका और पाकिस्तान चीनी कर्ज के चंगुल में फंस गए हैं चीनी परियुजनाएं सिर्फ इन दोनों देशों में ही नहीं बल्कि भारतिय सीमा से लगे अन्य देशों में भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलेमेंट के नाम पर तेजी से बढ़ रही है चाहे वे चीन हो या मयमार भुटान हो या बंगला देश हो या फिर मालदीव चीन की मौजूदगी तेजी से बढ़ती जा रही है और ये समझना कोई मुश्किल नहीं है कि चीन सिर्फ ब्यापारिक हितों के कारण ऐसा नहीं कर रहा है भारत आज विश्व की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता है और अगले चार साल में भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बन जाएगा ऐसे में किवल दो देश ही उपर होंगे एक अमेरिका और दूसरा चीन अमेरिका के साथ तो भारत की संबंद पहले से भी काफी अच्छे रहें लेकिन चीन भारत की इस बढ़ती हुई अर्थवियस्ता की तेजी को रोकना चाहेगा और इसी लिए अब साथ चाइना सी के बाद में हिंद महासागर यानि की इंडियन ओशन पर चीन की पैनी नजर है चीनी इरादों की तस्दीक ये तस्वीर भी करती है एशिया के ही कमबोडिया में रीम नेवल वेस को अपने हिसाब से तयार कर लिया है वहाँ भी बात इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास से शुरू हुई थी खतम सैने अड़े पर कुई कुछ सेटलाइट फोटोग्रैफ्स थी जिसके तहर ये जानकारी हासिल हुई कि वहाँ पर जो पीर्स हैं पीर्स का मतलब जो खंबे हैं जो पोर्ट के उपर खंबे लगे हुए हैं जो धातू के और कॉंक्रीट मिक्स के होते हैं जिन से युद्पोर्ट को सिक्योर किया जा सकता है बांदा जाता है जब वो लंगर डाले हुए होते हैं और अगर युद्पोर्ट बहुत भारी टनेज का है तो इन पियर्स की बनावट भी उसी तरीके से हो सकती है कि उस बारी जहाज को रोके रखने की उसमें ख्षंता हो साल भर पहले उसने हमबन टोटा में ही एक टोही जहाज बेजा था बाद में श्रिलंका को चाइनीज यूद पोथ गिफ्ट दे दिया ये सोचना भी नादानी होगा कि चीन सिर्फ उनी देशों को अपने शिकंजे में कस रहा है जाहिर है हिंद मासागर के जरिये निशाने पर भारत भी है अब सोचने वाली भात ये है कि चीन को इस इलाके में भारत को काउंटर करने की जरूरत क्यों पड़ी क्यों चीन इदर बढ़ रहा है और क्यों चाहता है कि इस तरह से हमबन टोटा में उसका दखल होना चाहिए हमबन टोटा पोर्ट पर चाइनीज कबजे की इंसाइड स्टोरी क्या है ये समझने के लिए चीन के एकॉनमिक इंटरस्ट को हमें समझना होगा बेले चीन अपने माल को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने के लिए मलका स्ट्रेट का इस्तेमाल करता है उसका 80 फिस्दी तेल इसी समुद्री रास्ते से पहुँचता है मलका स्ट्रेट सिंगापूर, मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में पड़ता है दुनिया के करीब 80,000 जहाज इस रूट से गुजरते हैं और ये हिंद महासागर को दक्षिन चीन सागर से भी जोडता है ये रूट अफरिक्की और खाड़ी देशों को सौथ इस्ट एशिया, जपान, कोरिया और चीन से जोडने वाला सबसे छोटा रास्ता है यहीं चीन की दुख्ती रग है मतलब उसकी दुख्ती रग यही है हिंदुस्तान इस रूट को ब्लॉक करने की ताकत रखता है अगर ये रूट एक साल बन रहता है तो चीन को 200 अरब डॉलर से ज्यादा का नुक्सान होगा इसलिए चीन काफी वक्त से दूसरे रूट की यहीं बैकल्पिक रूट की तलाश कर रहा है कई एक्सपर्ट का मानना है कि चीन का CPEC प्रोजेक्ट और गवादर में उसकी मौझूदगी मलक्का वाली दूविदा को खतम करने का प्लान है चीन थाइलेंड के जरिये भी नया बैकल्पिक रूट तलाश कर रहा है प्रकार से वहां से 70-80% टेड जो है वह इंडियनों सिचेंज जाता है वहां जो में सी लेंज हैं उनको भी ध्यान देने के लिए जो चीन है वह हमन तोटा से कारवाई कर सकता है और इसी परकार से उसने जो ग्वादार पोर्ट है पाकिस्तान का उस पर भी जो स्टेटिक ली बहुत इंपोर्टन्ट है वहां पर भी उसने अब अपने नाम कर लिया है चीन वाली चुनोती है तो बड़ी इरादे भी खतरनाक हैं क्योंकि इंडिया के सभी परोसियों को चीन ने पैसे का लालच दिया है वहां प्रोजेक्ट शुरू कर रहा है शिरलंका के हमबन तोटा पोर्ट में चीन का नेबल बेस तैयार होने वाला है यानि वहां से समुदर के रास्ते अगर कुछ करना हो तो असानी हो जाती है बंगला देश के मोंगला बंदरगा में चीन का दखल बड़ा है पोर्ट को मॉडरन करने के नाम पर वो बंगला देश को पैसे दे रहा है लोज इतने पैसे लेने और डिवेल्मेंट करो लेकिन मकसद कुछ और है चीन मायमार में कोको दूइपर नेभी बेस बनाने की तैयारी में जूटा है ताकि वहाँ से भी उसका सी रूट के जरिये एकसेस हो जाए बाकी देशों में भुटान में गौँ बसाकर वहाँ जमीन पर गौँ बसाकर कबजा करने का एरादा है इसलिए वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा इंट्रस्ट्रक्चर का निर्मान कर रहा है ताकि धांचा होगा तभी तो कुछ कर पाएगा BRI यानि Belt Road Initiative इस बहाने से नेपाल के नजदीक आ रहा है चार लेन वाली सडक यानि फोर लेन जैसे बनती है न को लेकर रेल प्रोजेक्ट तक की फंडिंग कोई देश कहता है ग्रीव देश की जी रेल नहीं हमारे हम देते हैं पैसा आप लगाओ और बाद मैं अपना एजंडा उसके आगे रख देता है चीन अफगानिस्तान के खजाने पर भी चीन की नज़र है ओएल डील के बहाने तेल की जो सौदे हैं उसके बहाने वहाँ पे भी जमीन हत्याने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान के गवादर पोर्ट पर भी चीन का कबजा हो जुका है यह गवादर पोर्ट वो है जो भारत के ऐसे से नीचे चीन इदर से आएगा शिंगाई साइट से और इदर से होके चला जाएगा तो पूरा रूट बना रहा है मालदीब को भी करज देकर हिंदमा सागरवाले रूट को मजबूत करना चाहता है इस बीच अफरीकी देख्ष जिबूती में चीन का नेबल बेस पहले से ही तैयार है आप प्लैनिंग देखिए कहां-कहां मतलब भारत के आसपास कहां-कहां चाहिए वो खाडी देश है चाहिए दूसरे देश है कहां-कहां प्लैनिंग कर रहा है चीन ने कुछ पिछले वर्षों में अपनी नॉसियना जिसको हम CCP नेवी कहते हैं उस पर अपना ध्यान के इंद्रित किया है कि उसकी शमता बहुत ही ज़्यादा बढ़ाई जाए और इसका मकसद सिरफ South China Sea और East China Sea में नहीं हो सकता क्योंकि उसके लिए जो उनकी नॉसियना की जुरुत है वह उनके लिए बहुत काफी संख्या में है पांसो से भी अधिक संख्या के युद्धपोत रहने वाली चीन की अभी नॉसियना विश्व में सबसे अधिक संख्या में नॉसियना में है वी समय और इसका ध्यान पूरी तरह हिंद प्रशान्थ शेत्र में हिंद महासागर पर केंद्रित है तो इसका मतलब यह है कि उन्होंने अपने व्यापार और अपनी नॉसियना को इस शेत्र में तैनाद करने के लिए अपनी नॉसियना में प्रगती और उनती की है चीन छोटे देशों को कैसे फसाता है कैसे उनको गाड़ता है कैसे उनकी मजबूरियों का फाइदा उठाता है इसका जिकर भी एड डेटा की रिपोर्ट में साफतोर पे किया गया है पता चला है कि चीन ने 46 देशों में से 76 पोर्ट पर 30 बिलियन डॉलर खर्च की है अब ने ये ग्राफिक के नजर से समझ लीजिए 46 देशों के 76 पोर्ट पर 30 अर्ब डॉलर खर्च की है इन्वेस्टमेंट देखिए कितनी हावी है दूसरा ये 21 साल में 123 सी पोर्ट प्रोजेक्ट पर पैसा लगाया है यानि आप काम शुरू करो पैसा भाई सब हम से लो आठ देशों के बंदरगाहों पर चीन की नजर है जो सारे भारत और इसके आसपास योरोप और इसके आसपास है इक्वेटोरियल गिनी, कैमरून, मोजांबिक, वांतवू और मौरिशियाना ये वो देश हैं जहां पर ये अपनी घुसपैट करना चाहता है ताकि इन सब अफरीकी और खाड़ी देशों के जरीए वो वहां तक पहुंच सके जहां तक चाहता है सौ मिलियन डॉलर से लेकर एक बिलियन डॉलर तक खर्च करता है यहां पर देखिए और इसका न दो दो इरादे रहते हैं एक कि किसी तरह मेरी आर्थिक स्थिती बनी रहे और दूसरा मेरा जो सैन्य निशाना है वो भी काईम रहे सवाल यह है कि अगर चीन इस तरह आगे बढ़ रहा है हिंद महासागर में इंडिया के खिलाफ चक्रभू त्यार कर रहा है तो फिर हमारे देश का जवाब क्या होना चाहिए क्या होगा हिंदुस्तान की भी तैयारी है कोई यह सवाल हमने वाइस एड्मिरन एस एन गोर माडे साब से पूछा क्योंकि वो इसके मास्टर है तो वो सुनिए क्या बतार है भारतिय नौसेना ने अपना Maritime Capility Perspective Plan बनाया है इसमें चीन की जो सेना नौसेना की बढ़ोतरी हुई है उस पर हमने ध्यान के इंद्रित करके हमारा Maritime Capability Perspective Plan बनाया है जिससे की भारत, भारतिय नौसेना एक सशक्त सेना हो और जब 2017 में जब हमारा अमृतकाल खतम होगा और सौ वर्ष पूरे होंगे आजादी के उसमें हमारी नौसेना एक अनुभवी और आधुनिक नौसेना होगी जो भी नौसेना या चीन की हो या पाकिस्तान की हो या कोई विदेशी नौसेना जो हिंद महासागर में तैनाथ होगी तो हमारी नौसेना इतनी सशक्त होगी कि हम इधर शेत्रियस तिरता और शांती बनाने में काम्याब रहेंगे चीन पर भरोसा नहीं किया जा सकता उसका आर्थिक नीचियों की आड में सैने और स्वार्थ हल करना बड़ा एजंडा है मकसद भी है लिहाजा भारत को चीन के खिलाफ सटीक रणनीती के तहत आगे बढ़ना होगा और इसमें हम सब भारतवासियों को जिस तरह से भी हो सके उसमें सहयोग करना चाहिए उसमें आप अपने घरों में जो अनवश्यक समान है जिसकी ज़रूरत नहीं है उसका भार निकाल के भी कर सकते हैं अचा हर घर में फस्टेट बॉक्स तो रहता ही है आपके घर में भी होगा मेरे घर में भी है अगर किसी के पेट में दर्द हो जाए सिर में दर्द हो जाए उठाई एक गोली खा लेते हैं डिस्प्रिन खाली ये वो खाली जब छोटा मोटा कोई भी मर्ज होता है हम उसका घर में ही इलाज कर लेते हैं लेकिन आपने कभी सोचा है कि अगर दवा का side effect हो जाए तो जिम्मिदारी किसकी होगी अगर आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या मुद्दा discuss करने बैठ किया क्योंकि मुद्दा public interest का है जो समाने तोर पर हर घर में होता है और जो सवाल है वो आपकी सिहत से जुड़ा है इसलिए ये बात कर रहा हूँ मैं असल में हुआ क्या है केंदर सरकार लोगसबा में जन विश्वास बिल लेकर आई है जिस पर विपक्ष को कड़ा इतराज है बिल पर कॉंग्रेस ऐसा कह रही है कि नकली दिवा अगर आप खाओगे और उससे आपको दिक्कत हो जाएगी तो उसके जिमेदार भी आप होंगे यह कॉंग्रेस का इल्जाम है कॉंग्रेस ऐसा क्यूं बोल रही है बवाल क्यूं हो रहा है और सच क्या है यह आप भी जुरूर जाना चाहते होंगे आज exclusive story में हम यही बता रहे हैं कि बवाल और बिल की पूरी ABCD है क्या तीन दिन पहले तारीक 27 जुलाई दिन गुरुवार का लोगसभा में जन विश्वास बिल पास हो गया सरकार ने दलील दी पूरी सूजबूज और जनता के हितों को ध्यान में रख कर बिल लाया गया है प्रदान पंद्री नरेट नमोदी जी विश्वास करते हैं 140 करोण लोगों की सूजबूज पर के वो अच्छा काम करेंगे और अगर भूल चुक में गल्ती हो गई तो सुधार का एक मौका चाथ ये सिलसला इस जन विश्वास कानूर के तहट करने का एक प्रयास शुरू किया गया है जन विश्वास बिल आया तो बखेडा भी लाया कॉंग्रेस ने बिल और सरकार की नियत पर सवाल खड़े कर दिये सवाल क्यों खड़े हुए और आम लोगों को बिल से क्या दिक्कत आएगी कॉंग्रेसी खेमा ये समझा रहा है सरकार ने फिर से जबरन एक बिल पास करा लिया उस जन विश्वास बिल में एक नया कानून बनाया गया वो कानून क्या कहता है कि अगर नकली दवाई खाने से या दवाई के किसी साइड एफेक्ट से आपकी मौत हो जाती है या आपकी किड़नी, गुर्दा, हार्ट जैसे अंग खराब हो जाते हैं तो उसके लिए दवा बनाने वाली कंपनी की कोई जिम्मेदार ही नहीं होगी तो नकली दवाई भी आप खाईए, दिक्कत भी आपको हो, उसके लिए आप खुद जिम्मेदार है जन विश्वास बिल पर विपक्ष को क्यों विश्वास नहीं है क्यों विबक्ष बिल को जन विरोधी और फार्मा कमपनियों के हित में बता रहा है इसकी वज़े भी बताई गई तो क्या वाकई ऐसा है कि दवा के रियक्षन से अगर किसी की जान चली जाती है तो जिम्मेदारी दवा कमपनियों की नहीं होगी सरकार इसमें क्या कहती है अधूरी जानकारी नुकसान दायक होती है इसलिए पबलिक इंटरस्ट में बिल पर हो रहे बवाल की जड़े खोदना ज़रूरी है जन हित में ये बताना और समझाना हमारा फर्ज है कि बिल है क्या और इसका आप पर क्या आसर होगा जन विश्वास विधयक पर विपक्ष बवाल कर रहा है और कन्फ्यूजन भी बहुत सारी है तो इसे दूर कैसे करें हम जब बिल की सही जानकारी होगी तब ही तो ये दूर हो सकती है जन विश्वास विधयक 19 मंत्रालें से जुड़ा हुआ एक बिल है जिसमें क्रिशी, वनिज, उभोगता, रक्षा, सूचना, पर्यावर्ण, वितिय सेवाएं, स्वास्त और परिवार कल्यान, डाक, रिल्वे मंत्राले वगएरा वगएरा शामिल है ये सबी इन 19 विवागों से जुड़े 42 कानूनों में करीब 180 मामलों को अपराद की श्रेणी से बाहर रखा जाएगा छोटे वेपारियों को बढ़ावा देने की कोशिश होगी, कोट कचेरी के जंजट से उनको छुटकारा मिल जाए, परेशान न रहे, ये फाइदा होगा बिल का फाइदा आम आदमी को क्या होगा, ये तो चलिए बेपारियों की बात होगी, आप सोचेंगे ये मुद्दा लेकर हम भी एक्सपर्ट के पास पहुंचगे डिसकस करने क्यों कि हर चीज के हम भी एक्सपर्ट नहीं है ये पेपारियों की बात है, तो सरकार जो कर रही है, इससे आम आदमी को क्या फाइदा होगा, सुनिए उनको भी कहीं से भी आ रही है, कहीं पे उसकी तेस्टिंग नहीं हो रही है, और वो उनको एक बहुत बड़ा बढ़ावा मिलता है सरकार ने बड़ी कंपनियों के साथ हाथ से हाथ मिला लिया है, कहीं न कहीं अपना फाइदा देख लिया दोविदा दूर होनी चाहिए बिल में ऐसा कुछ नहीं जिससे दवा कमपनियों की जवाव देही कम हो जाए हाँ छोटे कारवारियों को थोड़ी रियायत जरूर है पहले जिन छोटे अपरादों में सजा और जुर्मानने दोनों का प्राथधान था अब उने जुर्मानने तक सीमित कर दिया गया यानि सजा का उसमें से काड़ दिया गया छोटे अपरादों में पहले सीधे जेल जाना पड़ता था छोटे सा क्राव किया चलो अंदर लेकिन अब बिना जाच के ऐसा नहीं होगा पहले उसकी जाच पड़ता लोगी फिर जिसको अंदर जाना है वो अंदर जाएगा जिसको फाइन लगना वो फाइन देगा नकली दवापर नियम में कोई बदलाब नहीं है ये बड़ा मुद्दा था नकली दवाओं पर उसमें कोई बदलाब नहीं है चोटे और मजोले कारेवारियों को राहत देनी की तैयारी है इसमें भी कोई दोराई नहीं है जिन अपरादों में 3 साल की सजा या 5000 रुपए तक का जुर्माना लगता था उनमें 8 लाग तक का जुर्माना वसूला जा सकता है यह निए अगर सजा कम होगी भाई जुर्माना ज्यादा देना पड़ सकता है आपको इसी तरह बाकी अपरादों को लेकर भी लाखों रुपए के जुर्माने का प्राबधान किया गया है तो अपनी जेव अगर कुछ गलत करोगे तो जेव पर बजन आए गई आएगा यह याद रखना अगर किसी को कोई एडवर्स इफेक्ट या कोई उसका हानी होती है तो उसको फार्मा कंपनी को एरेस्ट करके उसके उपर केस चलाया जाता था अब आपके इस प्रावाधान से क्या होगा ना तो उसको एरेस्ट करने की प्रावाधान बचा है उसको जो भी कंपनसेशन है जो सरकार या फार्मा कंपनी कंपनसेशन करेगी तो उसको देदेगी. मुझे यसा लगता है कि इंसान की जिन्दगी इतनी सस्ती हो गई है कि आप उनको गिनी पिक की तरह यूज करना चाहते हो. अब आप बताईए, बिल आपको बेहत्री में लगा या नहीं लगा? अगर पार्टी हो, कोई भी व्यक्ति विशेश हो, कुछ भी गलत बत बोलना, हमने सारे तथे दिखा दीजिए, फैसला आपने करना है, आपको हमने सब कुछ बता दीजिए. अब सवाल ये है कि इस बिल के लागू होने से सिर्फ जुर्माना जुर्माना लगेगा, या कोई और छूट भी दी जाएगी, या जुर्माना और छूट के साथ साथ सजा भी मिलेगी, तो बिलकुल मिलेगी. ये जो सारे नियमें इनको A, B, C और D, चार केटगरी में बांट दिया गया है, चार जगा बांटा गया है. नकली दवा से अगर किसी की मौत हो गई तो इस अपराद को A केटगरी में रखा गया है, यानि कोई रियायत नहीं होगी, इसमें उमर कैद भी हो सकती है और जुर जिसमें साथ साल की सजा, साथ साल और जुर्माना दोनों हो सकते हैं. दवा के रियक्षन में अगर कोई थोड़ा भी बिमार पड़ जाता है, किसी ने D और गडबड हो गई और कोई बिमार पड़ गया, तो ऐसे अपराद को D केटगरी में रखा गया है, जिसमें दो साल त में 4 लाख लोग नकली दवा खाने की वज़ा से मौत का निवाला बनते हैं ये आंकड़ा एक मोटा मोटा जबकि अगर दुनिया भर में नकली दवा से मरने वालों की सालाना हम संख्या देखें तो वो 27 लाख रुपे हैं सुरी 27 लाख लोग है तो ऐसे मैं आप अंदाजा ल दिल पर क्या सोचते हैं कि उनके फाइदे का सौधा है या घर्टे का सोधा है कि सरकार कुछ पैसों के लिए कुछ प्रॉफिट के लिए अपने कमारी के लिए ना बड़ी-बड़ी कंपनियों के ऐसे मंजूरी दे देती है लेकिन जो गरीब आद में जिसको नॉलीज नही अगर हमें कुछ होता है डॉक्तर लिए उसे हम विष्वास पर ही थूखाते है अगर हमें कुछ होगा तो कम्पनी ही जुम्यदार होगी सबका अपना मूह है, सबके अपने बोल है हर आदमी अपने हिसाब से सोच रहा है कि मुझे इसका फाइदा होगा, मुझे इसका नुकसान होगा ज्यादा तर ये बोलने वाले आजाते हैं कि नुकसान ज्यादा है भाईया, फाइदा कम है लेकिन हम ये आपको कहते हैं कि पहले पूरा बिल ध्यान से पढ़िए जो हमने समझा है उसको समझिए फिर अपने बिजनस का अपने घर का और तमाम चीजों का असेस्मेंट कीजिए लेकिन अगर कोई भी आदमी कोता ही वर्थता है तो वो बचना नहीं चाहिए दवाई और सेथ एक ऐसा मसला है जिस पर ना कोई सरकार को समझाता करना चाहिए ना हमें कोई बच्चा अगर बिना जानकारी दिये केश दिन स्कूल से गैर हाजिर रहे तो उसका दाखिला रद होगा ये नहीं होगा आप बताइए मुझे पर अब मैं बात करता हूँ एक मिनिस्टर की और वो भी बिहार के तो शायद उन पर कोई काईदा कनून लाग्यू नहीं होता शिक्षा मंतरी प्रोफेसर चंदर शेकर कुछ इस कदर कोप भवन में जा बैठे हैं कि 23 दिन से अपने दफ्तरी नहीं आ रहे दफ्तर की तरफ मुई नहीं किया वैसे ही बिहार की शिक्षा को लेकर सवाल पहले ही कम नहीं है पर सबसे ताजा सवाल शिक्षा मंतरी की गैर हजरी को लेकर है इसके कारण राज्य की पहले से ही जर जर शिक्षा वेवस्था और चर्मरा रही है मंत्री जी काहे नाराज है और कहां गायब है ABP News के रिपोर्टर शशांक खोज खबर लेने पहुंचे शशांक पहले मंत्री जी के दफ्तर गए मंत्री जी वहां नहीं मिले चेंबर पर ताला लगा था वहां दो-तिन लोग मौजूद थे जिनका कहना था कि मंत्री जी क्षेत्र के दौरे पर है हलांकि उनकी कार दफ्तर के बाहर ही खड़ी थी मंत्री जी के सरकारी बंगले और दफ्तर के बीच ज्यादा दूरी नहीं है शशांक वहां भी गए लेकिन मंत्री जी के बंगले पर भी दर्वाजा बन था बताते हैं कि अपने ही चीफ सेक्रेटरी से मंत्री जी की अन्बन है अन्बन कुछ इस कदर की नराजगी दिखाने के लिए उन्होंने दफ्तर का वाइकॉट ही कर दिया बिहार के स्कूल छात्र अध्यापक विवाग व्यवस्था सब प्रफेसर चंदर शेखर जी के लौटने की रहा देख रहे हैं हम भी देख रहे हैं बच्चे भी देख रहे होंगे हाँ बिना उनकी गुम्शुद्गी की रिपोर्ट लिखवाए हमारे यहां तो गुम्शुद्गी की रिपोर्ट के परचे भी चिपक जाते हैं बिहार में शिक्षा का हाल दामडोल है साक्षरता दर 61.8% यानि पूरे देश में सबसे कम है वजह स्कूल से बच्चों की दूरी जाते ही नहीं सारी कोशिशों के बाद भी सरकार स्कूल में बच्चों को लाने में काम्याब नहीं हो पा रही है बाब मंतरी जी आएंगे नहीं तो कहां से बच्चे कहां से आ जाएंगे बिहार में प्राइमरी यानि पहली से पांचवी क्लास के सिर्फ साथ फीस्दी बच्चे स्कूल पहुंचते हैं चालिस फीस्दी गायब जबकि राष्ट्री आउसत बहत्तर फीसद है यह आकड़ा सरकारी स्कूलों का ही है सारा जहां सुविधाओं की कमी है तीचर कम है इसलिए लोगों को अडमीशन यहां पे मिलता है लेकिन वो उसके बाद वहां आते नहीं है और उनको लगता है कि अब यहां पढ़ाई मत करो यहां टेंडेंस लगवाते रहो यह जुगाड कर लेंगे और पढ़ाई के लिए ट्यूशन और कोचिंग पर उनको सरकारी स्कूलों से ज्यादा भरोसा है बिहार में 71 पीज़दी बच्चों की पढ़ाई ट्यूशन के भरोसे है मतलब 29 पीज़दी बचे हैं जो स्कूलों में जा रहे हैं मजबूर होंगे फीज़दी दे सकते होंगे या लाचार होंगे वरना सब ट्यूशन के भरोसे चल रहे हैं कि नाशनल राश्ट्री स्तर पर जो औसत है वो 30.5 फीस दी है देखिए बिहार की कितनी ज्यादा है राश्ट्री कम है यह हम थोड़ा ना कह रहे हैं देश के बाकि सभी एंजियो जो एजूकेशन में लगे हुए यह सब भी कहते हैं प्रतम की रिपोर्ट क्या बताती है अब उसको सुनिए पहले कि इसकी वज़य क्या है क्यों बच्चों का इंटरेस्ट्री में पता क्योंकि सुविधाओं की कम है बिहार में 75,558 सरकारी स्कूल हैं कम नहीं है 75,000 देख लीजी आप लेकिन इन में से 10,717 स्कूलों में बत्ती गुल बत्ती चला दाना भी बोली बोल उससा करता है और ऐसा माना जा रहा है कि यह मानवा धिकार का हिसा हो गया है इंटर्नेट लेकिन बिहार के ज्यादातर स्कूलों में बच्चों को यह मैसर नहीं होता इंटर्नेट ज़ीआ अर्बन एरियाज में शेरों में और sit अच्छा होता मंत्री जी बिहार के शिक्षा का हाल सुधारते ऐसे गाइब होनी की बजाए मतलब उसमें जो रोडे अटका रहा है उसके खिलाफ एक्शन लेते अगर कोई उनकी सोच से परे काम कर रहा है उसके खिलाफ कारवाई करते लेकिन वो तो ऐसे नाराज हुए कि दफ्तरी ही नहीं आ रहे करमचारी ऐसा करता तो शायद उसकी मतलब छुटी हो जाती उसकी सेलरी काट लेते मंत्री जी को छुटी तो मिलती नहीं तो क्या नितीश अपने मंत्री के बेतन से खटोती करेंगे जो मुद्धे पबलिक इंटरस से जुड़े होते हैं वैसे तो मैं हमेशा उनी को उठाता हूँ सब चीजों से हट के सीधी पबलिक की बात होगी क्योंकि यह आपका टाइम है लेकिन मैं एक बात और याद रखता हूँ जो मुद्धा मैंने उठाया है उसे भूलने नहीं दूँगा यह मेरा आपसे वादा भी है 17 जुलाई को हमने आपको मुक्तार फाइल दिखाई थी याद है डॉन पंजाम में वी आई पी ट्रीट्मेंट बड़ा खुला सा हमी ने किया था तक्रीबन एक महीना हो गया मैंने का चलो वही चीप मिनिस्टर ऑफिस में यह पता तो कर लें कि हुआ क्या उस फाइल का जो रिक्मेंडेशन थी तक्रीबन एक महीने बाद केस दर्ज होने का इंतजार कर रहे हैं हम जो उस फाइल में जो चीब मिनिस्टर भगबंतमान को भीजी गए उसमें कैप्टन अमरिंदर सिंग और पूर्व जेल मंतरी सुखजिंदर सिंग रंधावा के खिलाफ ही नहीं बलकि जेल और जो पुलिस के अफसर उस टाइम बीईपी ट्रेटमेंट में जो चमचागीरी कर लिया तो सीम ने कहा कि कारवाई होगी बेशक थोड़ा वक्त लग सकता है इतना वक्त मतल लगा यह मान साब की कारवाई जेलने वाले को और कारवाई देखने वाले का इंट्रस्टी फीका पड़ जाए यह पब्लिक इंट्रस्ट है कि मुक्तार उसारी के मामिले में जो इसकेशन हुखी एपिया के इस बेखने कर दो देखने हैं तो साही कि अजिए होगी ने पहले उन्दी रपोर्ट देदोसा आए कि व के जाहें विवकर सीर हइए भी खजान पैए भी काईया फंजावेफे फेर्पट अपने निजी मुफादा लहे जाए अंपनेग स्वोगा mechanics अबनेम साईए स्वु वर्त्य है पंजाब दे लोग का दी में दिक माई बूंपसीन दिक माई हरे एक दसाद होगा किसे ते आज जी हो जूँ किसे के कल लोग पर हो जब जो जिए इस मामलेच कोई हो चलिए मान साब आपने कहा दिया कि होगा जरूर हम भी इंतजार करेंगे आपका कमेंट हो गया अब उस सेगमेंट की बारी भी आ गई है जिसका आपको बेसबरी से इंतजार रहता है और शुकरवार के शो में आपने जो कमेंट किये थे उन्हें जल्दी से पढ़ लेते हैं क तो इसलिए आपने ये कमेंट किया था पंजाब में अनाज घोटाले की खबर पे भी किया था घोटाला हुआ होगा वाजीवा क्या बात है प्रेम नारायन जी लिख रहे हैं पंजाब के अलावा और कहां अनाज बरबाद हुआ ये भी बताओ बिल्कुल बताएंगे सर जह क्यूं आपका तीनों का ये जो केरिल की महलाओं की धाई सो रुपे में निकली थी ना दस करोड का जैकपॉट लगा था उस पे लिख रहे हैं गुड नियूज भी आपको देते हैं हमेशां अन्त में गुड नियूज आती है आज भी आएगी बने रहिएगा आप दुखत के ऊपर भी कर दिया जाए अनाज खराब यहां भी हुआ है यहां पर गोदामों का हाल बता दो एक भारती होने के नाते बोल रहा हूं किसी पार्टी का कारे करता नहीं बिलकुल बताएंगे शिवा जी बहुत-बहुत चौदरी शिवा जी लिख रहे हैं शिवा जी हम तो ह पर लिखा भी था अगर जहां हुआ है थोड़ा साप अड्रेस पता देगे तो हम तुरंत पहुंच जाएंगे बहुत-बहुत शुक्री आपका